आज आप लोग के साथ शेयर करेंगे मसालेदार टेस्टी आलू फूलगोभी का सब्ज़ी, जिसमें ना ही प्याज डालेंगे, ना ही लहसुन। तो बिना प्याज लहसुन का आलू फूलगोभी का सब्ज़ी कैसे मसालेदार और टेस्टी बनता है, वही आप लोग को दिखाती हूँ। तो चलिए शुरू करते आज का recipe. Hi friends, good morning, welcome back to my channel BITHIKA kitchen. तो फ्रेंड्स आ जाएगी और एक नया रेसिपी लेके, तो आप लोग वीडियो शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप लोग को मेरा रेसिपी अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूले। तो सब्जी के लिए पहले ले लेती हूँ दो ठो फूलगोभी, तीन ठो टमाटर, दो ठो आलू। आलू फूलगोभी टमाटर को मीडियम साइज़ में काट ले और यहाँ पर मसाला में लिए दो चम्मच अदरक पेस्ट, दो चम्मच जीरा पेस्ट, दो चम्मच मिर्चा पेस्ट और एक चम्मच गोलकी पेस्ट। तो पहले ले लेती हूँ एक पैन जिसको चूल्हा में बैठा देती हूँ। उसके बाद देखिए गरम पैन में सरसों का तेल डाल देती हूँ। तो गरम तेल में थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। उसके बाद जो काटा हुआ आलू फूल फूलगोभी है उसमें से फूलगोभी को गरम पैन में डाल देती हूँ फ्राई होने के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए फूलगोभी आधा फ्राई हो गया है, लेकिन और फ्राई करना है तो गैस इसलिए गैस का आँच एकदम लो फ्लेम में रख के फूलगोभी को कुछ देर के लिए फ्राई कर लेंगे। अभी सब्जी में ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ फूलगोभी फ्राई हो गया है और नहीं फ्राई करना है तो अभी फूलगोभी को निकाल लेती हूँ। तो अभी गरम तेल में ऐड कर रही हूँ फोड़न के लिए थोड़ा सा जीरा और तेज़पत्ता। मीडियम साइज़ में काटा हुआ आलू को अभी गरम तेल में डाल देती हूँ फ्राई होने के लिए। तो अभी आलू को थोड़ा देरी तक फ्राई कर लेती हूँ। तो देखिए आलू अच्छे से फ्राई हो गया है। अभी जो मसाला था और जो तीन ठो काटा हुआ टमाटर, दो ठो मिर्चा पेस्ट, दो चम्मच जीरा पेस्ट, दो चम्मच अदरक पेस्ट और एक चम्मच गोलकी पेस्ट, सभी मसाला को तेल में डाल देती हूँ। मसाला में और ऐड कर रही हूँ दो चम्मच हल्दी पाउडर और ऐड करना है स्वाद अनुसार नमक। पहले ही नमक डाले थे एक चम्मच, इसलिए अभी ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, स्वाद के लिए दो चम्मच डाल रही हूँ। अभी सभी मसाला को अच्छा से फ्राई कर लेती हूँ। उतना देरी तक फ्राई करना है जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। मसाला में और ऐड करें एक चम्मच धनिया पाउडर, तीखा के लिए एक चम्मच मिर्चा पाउडर। तभी मसाला को अच्छा से फ्राई कर लेती हूँ। तो देखिए मसाला से हल्का सा तेल छोड़ दिया, इसका मतलब मसाला अच्छा से फ्राई हो गया है। तो और फ्राई नहीं करना है मसाला। तो अभी मसाला में ऐड करना है पानी, तो यहाँ पर एक कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ। तो अभी पाँच मिनट के लिए उबालने के लिए छोड़ देती हूँ। उसके बाद जो फ्राई हुआ फूलगोभी है, फूलगोभी को डाल देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मसाला में पानी अच्छा से उबाल गया है। तो पहले से फ्राई हुआ फूलगोभी को अभी मसाला में ऐड कर देती हूँ। फूलगोभी सब अच्छा से मसाला में मिक्स होने के लिए और दो मिनट तक सब्जी को पकाना है।
तो फ्रेंड्स देखिए, दो मिनट के बाद आलू फूलगोभी का मसालेदार सब्ज़ी बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स आप लोग को अगर मेरा रेसिपी अच्छा लगा होगा तो please do like share and subscribe to my channel BITHIKA KITCHEN. फिर आएँगे और एक नया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप लोग स्वस्थ रहिए। Bye bye.